हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। आज टेस्ट नंबर तीन करेंगे हम लोग, ठीक है। सामान्य अध्ययन का पेपर है RO ARO के लिए, और इसमें करंट अफेयर्स मिलेगा आपको मार्च 2023 का। पिछला टेस्ट जो किया था टेस्ट नंबर टू, उसमें फेब 2023 का करंट हम लोगों ने पढ़ा था। इसी तरीके से जो आगे के टेस्ट रहेंगे तो आगे के करंट अफेयर्स मिलते रहेंगे, ठीक है। तो ये देखें, ये सामान्य अध्ययन का पेपर है, जीएस का पेपर है, 140 क्वेश्चंस रहते हैं पहले पेपर में। यहाँ पे पहला प्रश्न देखें, और बाकी टेस्ट जो हैं वो playlist पे पड़े हुए हैं, उनको देखिएगा, ठीक है, वो हेल्प करेगा। पहला प्रश्न पूछा गया है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा एक नगर का प्रतिवेशी या फिर उसके आसपास का क्षेत्र कहा जाता है? यानी नगर का जो, अ, रिमोट एरिया है, है ना, नगर के आसपास का जो क्षेत्र है उसे क्या कहते हैं? उसे अमलैंड बोलते हैं, ठीक है, अमलैंड बोलते हैं। इसी का दूसरा नाम हिंटरलैंड भी है। हिंटरलैंड तो समझ रहे होंगे। वैसे अगर आप हिंटरलैंड का डिक्शनरी मीनिंग देखेंगे तो इसका जो डिक्शनरी मीनिंग है वो स्ट्रेंज, स्ट्रेंज प्लेस लिखा हुआ है, स्ट्रेंज एरिया। तो अब इससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि ये जो हिंटरलैंड है ये ऐसी ऐसी जगह होती है, ऐसा क्षेत्र होता है जो नगर से बाहर होता है या फिर, अ, अर्बन सेंटर से या बड़े अर्बन सेंटर से थोड़ा सा दूर होता है, यानी बियॉन्ड द सिटी लोकेटेड होता है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए इसकी करेक्टरिस्टिक्स अगर पूछा जाए हिंटरलैंड की तो आप आराम से लगा लेंगे। जब ये नगर क्षेत्र से बाहर है तो यहाँ पे जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं वो बहुत लिमिटेड रहेंगी, बहुत कम रहेंगी, और यहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी, पॉपुलेशन डेंसिटी यानी जनसंख्या घनत्व भी बहुत कम रहेगा, है ना। शहर क्षेत्र में आएंगे तो ये पॉपुलेशन डेंसिटी भी बढ़ जाती है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी बढ़ जाती हैं। हिंटरलैंड में ये चीज़ें नहीं हो पाएंगी। एक तरह से आप क्या, आप, आप रूरल समझिए इसको, ठीक है। अगर इसी शब्द को हिंटरलैंड को या फिर अमलैंड को हम लोग किसी कंट्री के रिस्पेक्ट में देखें तो, तो भी यहाँ पे मीनिंग वही लगभग है। ऐसा एरिया जो कंट्री से बहुत दूर है, मुख्य भूमि से, देश की मुख्य भूमि से बहुत दूर है, इस तरीके के एरिया को हिंटरलैंड बोला जाता है। लेकिन जो हिंटरलैंड है ये ज़्यादातर, ज़्यादातर जो यूज्ड होता है ये अर्बन प्लानिंग के कंटेस्ट में होता है, अर्बन डेवलपमेंट के कंटेस्ट में किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए दूसरा प्रश्न देखिए, समुद्र तल के निकट नदियों के अपरदन के परिणाम स्वरूप किस मैदान का निर्माण होता है? आपको नदियों का अपरदन कराना है। समुद्र तल के निकट जब नदियों का इरोजन होता है तब मैदानों का निर्माण होता है। ऐसे मैदान को बोलते हैं पेनी प्लेन, ठीक है, पेनी प्लेन हिंदी में बोलते हैं समप्राय मैदान। ये ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। लोएस मैदान के बारे में हम लोगों ने पढ़ा है, कास्ट मैदान के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ के रखा है। ये जो कास्ट मैदान है ये आपको मिलेगा कहाँ, जहाँ चूना पत्थर वाला जो जोन होता है, एरिया होता है, वहाँ पे ये कास्ट मैदानों का निर्माण होता है। और लोएस मैदान का निर्माण होता है विंड के द्वारा जब इरोजनल एक्टिविटी होती है, ठीक है, विंड के द्वारा, हवा के द्वारा जब इरोजनल एक्टिविटी होती है तब लोएस मैदान का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पे राइट ऑप्शन ये था। कर लेंगे। चलिए तीसरा प्रश्न देखें। यहाँ पे कुछ वैलीज हैं, घाटियाँ हैं और उनकी अवस्थिति बताना है, कहाँ पे कहाँ लोकेटेड है, कौन सी लोकेटेड है। रैबिट वैली जो है ये यूएसए में है, ठीक है, यूएसए में। हैप्पी, हैप्पी वैली जो है ये हांगकांग में है, ठीक है। हैप्पी याद रखना, इंपॉर्टेंट है, सारी घाटियाँ इंपॉर्टेंट है। हंटर घाटी इसको पढ़े होंगे ऑस्ट्रेलिया, हंटर घाटी ऑस्ट्रेलिया, और स्वात घाटी पाकिस्तान में, ये भी कई बार पूछा गया है, ठीक है, स्वात घाटी के बारे में पूछा गया है।
और यहाँ पे सबसे आसान स्वाद घाटी ही था तो आप बी का थ्री लगा सकते थे, आपको आंसर मिल जाता। बी ऑप्शन यहाँ पे राइट है। आगे चले, चलिए चौथा देखिए, निम्नलिखित झीलों में से कौन सी एक भ्रंश घाटी में स्थित है? भ्रंश की इंग्लिश होती है रिफ्ट, ठीक है, रिफ्ट वैली। यहाँ पे पूछा है कि ऐसी कौन सी लेक है जो रिफ्ट वैली में स्थित है, और इस ऐसी लेक हम लोग पढ़ते हैं विक्टोरिया, ठीक है, विक्टोरिया। विक्टोरिया के बारे में अक्सर बॉर्डरिंग कंट्री पूछा जाता है, है ना, मैपिंग से क्वेश्चन आता है तो मैपिंग का यहाँ पे रहता है। देखिए विक्टोरिया की आप लोकेशन देखिए, मैं यहाँ पे मैं जो मैप है वो इंसर्ट कर दे रहा हूँ तो आपको वहाँ पे क्लियर हो जाएगा। एक कंट्री आपको युगांडा दिख रही होगी, ठीक है, जो बॉर्डर शेयर हो रही है इसकी। एक कंट्री आपको तंजानिया दिख रही है, ठीक है, और तीसरी कंट्री आपको कीनिया दिख रही है। ये बॉर्डरिंग कंट्री है विक्टोरिया लेक की। और अफ्रीका, अफ्रीका कंट्री की सबसे बड़ी लेक भी है विक्टोरिया। लेक टिटिकाका कहाँ पे है? ये साउथ अमेरिका में है। लेक चाड कहाँ पे है? ये अफ्रीका में है, चाड कंट्री में ही है। और लेक बेकाल कहाँ है? ये रूस की लेक है, रसिया की है। और बेकाल के बारे में क्या फैक्ट इंपॉर्टेंट होता है? दुनिया की सबसे गहरी यानी deepest lake of the world कौन सी है? यही है लेक बेकाल। ये फैक्ट थोड़ा वेरीफाई करना आप लोग, लेक बेकाल भी क्या भ्रंश घाटी में स्थित है? ठीक है, ये वेरीफाई करना, क्योंकि जो जो लेक्स भ्रंश घाटी में स्थित होती हैं वो ज़्यादातर डीपेस्ट होती हैं, ठीक है, गहरी होती हैं। मतलब ये हमेशा सही नहीं होता है, लेकिन ये ये जनरल फैक्ट है कि जो झीलें भ्रंश घाटी में स्थित हैं वो वो गहरी हैं, वो बहुत बहुत डीपेस्ट हैं। चलिए पांचवा प्रश्न देखिए, यहाँ पे आ, कुछ प्लांट हैं, ऊर्जा संयंत्र हैं और संबंधित राज्य बताइए। सबसे पहले तो चमेरा को मार्क कीजिए, क्योंकि चमेरा जो है ये न्यूज में अक्सर रहती है और ये हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट है हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में रावी रिवर पर स्थित है, रावी रिवर पर स्थित है। तो यहाँ पे जो पंजाब लिखा है यहाँ पे ये गलत कर दीजिए, यहाँ पे मैं हिमाचल लिख दे रहा हूँ, ठीक है, हिमाचल प्रदेश। पतरातू ये भी इंपॉर्टेंट है, पतरातू ये थर्मल पावर प्लांट है, थर्मल पावर प्लांट है, वही झारखंड में स्थित है, ये ठीक है। ग्वाल पहाड़ी, ग्वाल पहाड़ी ये सोलर एनर्जी प्लांट है, सोलर एनर्जी प्लांट है, ये हरियाणा में है। और ये जो मुप मुप पंडाल लिखा है ये विंड एनर्जी का है, ठीक है। यहाँ पे चारों चारों जो ऑप्शन दिए हैं अलग अलग नेचर के यहाँ पे प्लांट है। विंड एनर्जी में लिख दे रहा हूँ, विंड एनर्जी ये तमिलनाडु में स्थित है। देखिए यहाँ पे सुमिलित कौन सा नहीं था, सुमिलित नहीं था चमेरा, बाकी सब सही मैच है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट लीजिए और इनको रिकॉल करते रहिए। चलिए नेक्स्ट कीजिए। छठवां प्रश्न, तिब्बत के पठार की समुद्र तल से औसत ऊंचाई बताइए। ये जस्ट फैक्चुअल क्वेश्चन है, याद रखें, पैंतालीस सौ मीटर, पैंतालीस सौ मीटर एवरेज हाइट है तिब्बत के पठार की। तिब्बत का पठार जो है वो कितना बड़ा है, जो हम लोग पढ़ते रहते हैं ना, two point five million square kilometre. Million से अगर करोड़ बनाना है तो क्या करते हैं, दस से भाग दे दो। मिलियन से अगर लाख बनाना है तो क्या करना है, दस से गुणा कर दो, तो इसको लाख में बना ले रहे हैं तो ये ढाई सौ हो जाएगा, है ना। अब यहाँ पे और क्लियर हो गया कि ढाई सौ लाख किलोमीटर स्क्वायर ये तिब्बत के पठार का एरिया है। और अगर इंडिया की कंपेरिजन करें तो इंडिया का एरिया कितना पड़ते हैं हम लोग, लगभग तैंतीस लाख स्क्वायर किलोमीटर।
ये 250 नहीं होगा, 10 से गुणा करोगे तो ये 25 ही तो होगा ना, ये गलत लिख दिया मैंने, ये 25 है, ठीक। तो अब आप कंपेयर कर सकते हैं कि अच्छा खासा तिब्बत का पठार है। इसके बारे में एक फैक्ट और इंपॉर्टेंट होता है, इसका दूसरा नाम भी है, इसका दूसरा नाम जानिए, चेंगतांग। तिब्बत के पठार को चेंगतांग के नाम से भी जानते हैं। क्लियर है? चलिए सातवां प्रश्न देखें, प्रमुख रेल मार्ग हैं और जुड़ने वाले स्टेशन हैं। देखें ट्रांस साइबेरियन, ये तो बहुत कॉमन फैक्ट है, सेंट पीटर्सबर्ग और व्लादिवोस्तोक, इन दोनों को मिलाता है। एक बार तो क्वेश्चन पूछा था कि ये ये इस इस रूट पर कितने स्टेशन है, है ना, ये पूछा गया था। मतलब नंबर ऑफ स्टेशंस नहीं पूछा गया था, नंबर ऑफ स्टेशंस जो जगह हैं, है ना, इन जगहों के नाम पूछा गया था। चार ऑप्शंस दिए गए थे और क्वेश्चन ये पूछा गया था कि कौन सी कौन सी जगह ऐसी है जो ट्रांस साइबेरियन को लाई नहीं करती है, या फिर ट्रांस साइबेरियन रेलवे ट्रैक का स्टेशन नहीं है, ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। तो मैं यहाँ पे मैप लगा रहा हूँ और जितने भी आपको पॉइंट दिख रहे हैं, ठीक है, इस तरीके का रूट है। ये पहला पॉइंट हो जाएगा सेंट पीटर्सबर्ग, यहाँ पे और भी सिटीज़ हैं, ठीक है, और भी सिटीज़ हैं, और ये लास्ट में यहाँ पे व्लादिवोस्तोक है, ये लास्ट ये डेस्टिनेशन है। तो ये जो पॉइंट दिख रहे हैं बीच बीच में जो जगह दिख रही हैं, इन सभी को देख लेना, ठीक। देखें बी ऑप्शन कैनेडियन पैसिफिक जो है ये हैलीफैक्स और वैंकूवर, ये भी सही है, देखना मैप पे देखना। ट्रांस इंडियन जो है ये वालपैराइसो एवं ब्यूनस आयर्स, ये जगह देख रहे हैं ना, ब्यूनस आयर्स कहाँ है? यहाँ पे चारों कॉन्टिनेंट देखो, यहाँ पे चार ऑप्शन है ना, तो चारों कॉन्टिनेंट के यहाँ पे सबसे बड़े बड़े रेल मार्ग के बारे में पूछा गया है। ये क्या है? ये एशियन रेल मार्ग है, है ना, रसिया में स्थित है तो एशिया, एशिया का हो गया। कैनेडियन पैसिफिक जो है, जो कि रसिया का कुछ कुछ हिस्सा यूरोप में भी आता है, कोई दिक्कत नहीं। कैनेडियन पैसिफिक ये है, ये आप नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट इसको समझ लीजिए। ट्रांस इंडियन जो है यहाँ पे ब्यूनस आयर्स दिख रहा है ना, तो इससे क्या समझ में आ रहा है, ये साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट का रेल मार्ग है। और केप काहिरा, काहिरा यानी इजिप्ट की कैपिटल क्या है, काहिरा है ना। और यहाँ से केप से केप टाउन एक जगह पड़ते हो ना, अफ्रीका कॉन्टिनेंट का सबसे जो लोएस्ट पॉइंट है वो केपे केप होप करके है ना कुछ, तो यहाँ पे यही गलत है। ये केपी काहिरा जो है, इसमें जो नाम है ना, ये उसी सी को कनेक्ट ही कर रहा है। केपी से आप केप टाउन लिखिए, केपी से आप केप टाउन लिखिए और काहिरा ये आपको दिख ही रहा है, ठीक है। काहिरा, कायरो इंग्लिश ऐसी होती है इसकी। तो यहाँ पे जो वर्षा लिखा है ये गलत है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे अनमैच्ड था, रॉन्गली मैच था, ठीक है, हो जाएगा ना। चलिए आठवां देखिए, नगर हैं कुछ देश हैं, डार्विन, लागोस और नैरोबी। मिला दीजिए आसान सा प्रश्न, नैरोबी तो खुद कैपिटल है कीनिया की, तो ती, तीसरा तो सही मैच है। लागोस कहाँ पे? ये नाइजीरिया में स्थित है, ठीक है। लागोस का मतलब ऐसे होता है लेक्स है ना, लेक्स, लेकिन नाइजीरिया की कैपिटल लागोस नहीं है, ठीक है। कैपिटल बताइए जल्दी से, अबूजा है ना, अबूजा। और पहला ऑप्शन है डार्विन, डार्विन गलत लिखा हुआ है, दक्षिण अफ्रीका, डार्विन है ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। तो पहले ऑप्शन को हटा दीजिए, दूसरा और तीसरा सही हो जाएगा।
चलिए नवा प्रश्न देखें, निम्नलिखित में से किस एक को बुद्धिमान मानव का निकटतम पूर्वज माना जाता है? इसको बोलते हैं क्रोमैग्नन, ठीक है, क्रोमैग्नन को निकटतम बुद्धिमान मानव माना जाता है। देखें दसवां, अरल सागर निम्नलिखित में से किन दो सागरों के मध्य स्थित है? बिल्कुल कॉमन सा क्वेश्चन है, लेकिन गलती हमेशा होती है। तो भैया अपन अपना मैप खोलिए, ठीक है, टेस्ट सीरीज कर रहे हैं, बढ़िया से कीजिए। मैप खोलेंगे यार तो कम से कम इसको तो देखेंगे ही, साथ में दो तीन चीज़ें और दिख जाएंगी तो वो भी रिवाइज हो जाएगा। मैं तो मैप लगा ही दूंगा, और आपको एक दो बार तो शायद शॉर्ट्स में भी मैंने बताया है ना, क्लिप को कट कर करके बताया है। और काफ़ी चीज़ें उसमें हम लोगों ने सीखी थी कि अरल सागर दो भाग में है, एक बड़ा अरल भी है, एक छोटा अरल भी है। और अरल सागर सिचुएटेड है कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के मध्य, कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान। मैप बगल में आ रहा है, देखिए, बी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। कजाकिस्तान किस लिए फेमस है? ये किसी प्रोडक्शन में, रिजर्व में बहुत फेमस है ना, यूरेनियम के, सही बोल रहा हूँ ना, यूरेनियम के रिजर्व जो हैं कजाकिस्तान में बाकी सभी देशों से ज़्यादा। चलिए ग्यारहवां प्रश्न देखिए नीचे, बताइए यहाँ पे निम्नलिखित पर विचार करें। ड्रैकेंसबर्ग पर्वत है, फैलाह पर्वत है और उत्तर मासा अंतरीप लिखा हुआ है। इसी को हिंदी में बोलते हैं केपी ऑफ गुड होप, ठीक है। देख रहे हैं इसको मैप पे, आपको अफ्रीका कॉन्टिनेंट देखना पड़ेगा। अफ्रीका कॉन्टिनेंट का जो सबसे सदर्न पॉइंट है ना, सबसे सदर्न पॉइंट मैं यहाँ पे मार्क कर रहा हूँ, यही है केपी ऑफ गुड होप, यानी southern most end of South Africa जो है ये केपी ऑफ गुड होप है। यहाँ पे बताना क्या है, यहाँ पे अफ्रीका महाद्वीप से संबंधित बताना है। अच्छा ठीक है, सॉरी, तो तीसरा तो पता चल गया। ड्रैकेंसबर्ग बहुत, ये इंपॉर्टेंट माउंटेन होता है, पूछा जाता है अक्सर एग्जाम्स में। ये भी साउथ अफ्रीका में ही सिचुएटेड है, ठीक है, साउथ अफ्रीका में। खैर यहाँ पे साउथ अफ्रीका के बारे में नहीं पूछा है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में कौन कौन लाई करता है बताना है, तो कोई दिक्कत नहीं, अफ्रीका कॉन्टिनेंट की एक कंट्री साउथ अफ्रीका भी है। ये जो फैला है ये कोई, आ, ये कोई जगह नहीं है, ये कोई माउंटेन नहीं है, ये कोई प्लेट्यू नहीं है, ये फार्मर्स हैं, ठीक है, ये फार्मर्स हैं और फार्मर्स हैं इजिप्ट के, मिस्र के जो किसान हैं उनको फैला बोला जाता है। फिर भी ये सभी संबंधित तो है ना अफ्रीका कॉन्टिनेंट से, तो यहाँ पे तीनों राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शंस अच्छे बनाए, क्वेश्चन सही बनाया है। चलिए बारहवां देखिए, पठार और देश से जल्दी से मिलाइए, कई बार कर चुके हुए सब तो। कोलोराडो ये है पठार, ये यूएसए में है, ठीक है, सही मैच है। एशिया माइनर, एशिया माइनर ये तुर्की में है, ये तुर्की में है, मिस्र गलत है, ये गलत हो गया। अनातोलिया सुपर इंपॉर्टेंट पूछा गया है कई बार, अनातोलिया तुर्की में है, ठीक है, ये तुर्की में, फ्रांस गलत है। और ये चियापास लिखा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, चियापास, चियापास है साउथ मैक्सिको, यानी मैक्सिको यहाँ पे लिख लीजिए। ये सब दिखाया मैंने मैप पे दिखाया, चियापास को भी दिखाया है।
आप अगर देखते होंगे टेस्ट सीरीज तो समझ में आएगा, अब देखते कहाँ हो आप लोग, देखते देखते तो हो नहीं कुछ। <laughs> देखना होता है आप लोगों को कितनी वैकेंसीज आ रही हैं और कितने नोटिफिकेशन आ रहे हैं, क्या अपडेट है, <laughs> ये सब आप लोग देखते हैं। खैर देखिए यहाँ पे चियापास ये अर्जेंटीना में नहीं है, ठीक है, मैक्सिको में है। तो यहाँ पे सुमेलित बताना था, सुमेलित यहाँ पे सिर्फ एक ही है, कोलोराडो, कोलोराडो का पठार, ये ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। चलिए तेरहवां देखें, विश्व के प्रमुख खान क्षेत्र बताइए, माइनिंग एरिया पूछा है, माइनिंग एरिया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कीजिए। पहले ऑप्शन में लिखा है लेब्राडोर गर्थ, ये जो लेब्राडोर गर्थ है ये बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है आयरन का, ठीक है, लोहे का, और ये सिचुएटेड है कनाडा में। ये दोनों बातें याद रखना है, लोहे, लोहे अयस्क के लिए फेमस है और ये अवस्थित है कनाडा में। ये सेडिमेंट्री, एक तरह से सेडिमेंट्री बेल्ट है, वोल्केनो का सेडिमेंट्री बेल्ट, ये भी मैं लिख दे रहा हूँ। इतना क्लियर है। सुपीरियर झील प्रदेश, इसके बारे में तो हम लोग समझते हैं, ये, ये लोह है, ये भी आयरन अयस्क यानी लोहे अयस्क का क्षेत्र है। क्वेश्चन में यही पूछा है, ठीक है, लोहे अयस्क खनन क्षेत्र पूछा है, तो ऑप्शन वन और ऑप्शन थ्री ये लोहे अयस्क खनन क्षेत्र है। चौथा ऑप्शन है टॉम प्राइस हिल, इसको मार्क कीजिए, हो सकता है आप लोग पहली बार सुन रहे हैं इसको, है ना। Tom Price Hill, Tom Price Hill सबसे पहले इसकी अवस्थिति जानना बहुत महत्वपूर्ण है। ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, ठीक, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में। और टॉम प्राइस के नाम से एक टाउन भी है, ठीक है, टाउन भी है, और इस टाउन को माइनिंग टाउन ही बोला जाता है, माइनिंग टाउन। और ये भी फेमस किस लिए है? आयरन ओर के लिए, लोहे अयस्क का खनन क्षेत्र है टॉम प्राइस हिल। जबकि ये दूसरा ऑप्शन जो लिखा है कारागंडा बेसिन, कारागंडा बेसिन ये खनन क्षेत्र तो है लेकिन कोयले का है, ठीक है, कोयले का है, और ये स्थित है रूस में। तो यहाँ पे लोहे अयस्क के खनन क्षेत्र से संबंधित कौन नहीं हुआ? कारागंडा बेसिन। तो यहाँ पे दूसरा ऑप्शन हटा दीजिए, बाकी option one three four correct answer हो जाएगा, सी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा, ठीक है। देखें चौदहवां, देखें निम्नलिखित में से कौन सा कारक स्थानीय पवनों की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी है। मुझे लगता है इसको कर लेंगे आप, है ना। पर्वतों के ऊपरी भाग ये भी, ये भी एक फैक्टर होता है, तटीय भूमियाँ फैक्टर है, मरुस्थल डेजर्ट्स ये भी फैक्टर है। कुल मिला के देखो जो ड्राइविंग फोर्स है पवन का, विंड का ड्राइविंग फोर्स होता क्या है? ड्राइविंग फोर्स होता है प्रेशर, है ना। प्रेशर, जहाँ पे प्रेशर ज़्यादा है और जहाँ पे प्रेशर कम है तो हवा का फ्लो कहाँ से कहाँ होता है? हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड का फ्लो होता है। हाई प्रेशर का मतलब समझो पहले, हाई प्रेशर अगर किसी जगह पे है तो इसका मतलब है कि वहाँ पे पर्याप्त मात्रा में हवाएँ अवस्थित हैं, ठीक है, वहाँ पे हवा है सफिशिएंट मात्रा में। और जहाँ पे लो प्रेशर है इसका मतलब है कि वहाँ पे हवाएँ नहीं हैं, हवाओं की मात्रा कम है, यानी यहाँ पे और हवाएँ आ सकती हैं। तो ये जहाँ पे ज़्यादा हवाएँ हैं, ज़्यादा हवाएँ ये कम हवाओं की जगह पे जाएंगी, ठीक है, और इस स्पेस को भरेंगी। और कब तक भरेंगी? जब तक इन दोनों जगह पे, इन दोनों जगह पे ये हवाएं बराबर ना हो जाएं, अमाउंट बराबर ना हो जाए, या फिर कह लीजिए दूसरी भाषा में प्रेशर इक्वल ना हो जाए। क्लियर है?
तो यहाँ पे तीनों फैक्टर से आपको प्रेशर डिफरेंस दिखा देना है, आपका काम बन जाएगा। पर्वतों के जो ऊपरी भाग लिखा है, इसका मतलब क्या है? ऊपरी भाग से क्या मतलब है? ऊपरी भागों में टेम्परेचर ज़्यादा ज़्यादा देर तक होल्ड ही नहीं कर पाता। इसका मतलब ये भी होता है कि वो जल्दी ठंडे हो जाते हैं या फिर जल्दी गर्म हो जाते हैं, यही मतलब हुआ ना। तो जब टेम्परेचर का इतना फ्रीक्वेंट वेरिएशन रहेगा तो प्रेशर डिफरेंस क्रिएट होगा, क्योंकि टेम्परेचर और प्रेशर में रिलेशन समझ रहे हैं आप लोग, समझ रहे हैं कि समझाएँ? देखें जल्दी से देखें, एक मिनट लगेगा। देखिए टेम्परेचर ज़्यादा है अगर किसी जगह पे तो उसका मतलब है कि वहाँ पे हवाएँ जो हैं वो गर्म है, ठीक है, ये तो बिल्कुल बेसिक बात होगी। गर्म होने से वहाँ की हवाएँ एक्सपेंड होंगी, ये भी आप समझते हो। विस्तार होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। यानी उस जगह पे जो हवाएँ हैं वो इधर उधर भाग जाएँगी और उधर इधर भाग जाएँगी तो वहाँ पे हवाओं की मात्रा कम होगी कि ज़्यादा होगी? कम हो जाएगी भाई मात्रा। और मात्रा जब कम हो जाएगी हवाओं की तो वहाँ पे प्रेशर कैसा रहेगा? लो प्रेशर रहेगा, ठीक है। यानी ज़्यादा टेम्परेचर का रिलेशन है लो प्रेशर से, समझ आया? और इसी तरीके से कम टेम्परेचर का मतलब है हाई प्रेशर से। अब तो ये समझ लोगे। लो लो टेम्परेचर रहेगा तो हवाएँ गर्म नहीं रहेंगी, गर्म नहीं रहेंगी तो वो एक्सपेंड नहीं कर पाएँगी, और एक्सपेंड नहीं कर पाएँगी तो वो एक ही जगह इकट्ठा रहेंगी, और इकट्ठा रहेंगी इसका मतलब है वहाँ पे डेंसिटी हवाओं की ज़्यादा है, ठीक है। और हवाएँ ज़्यादा हैं तो वहाँ पे वजन ज़्यादा है, और वजन ज़्यादा है तो वहाँ पे प्रेशर ज़्यादा है। सिंपल सा फंडा है। तो यहाँ पे ऊपरी भाग के कारण टेम्परेचर में वेरिएशन है, टेम्परेचर में वेरिएशन के कारण यहाँ पे प्रेशर डिफरेंस क्रिएट हो रहा है, और प्रेशर डिफरेंस जब क्रिएट होगा तो हवाएँ चलेंगी, ठीक है। यही यहाँ पे तीनों में आप यहाँ पे रीजन लगा सकते हैं। आप यहाँ पे जो कारण मैंने बताया है, यहाँ पे जो इसका एक्सप्लेनेशन दिया पहले ऑप्शन का, वही लगभग आप दोनों बाकी दोनों ऑप्शंस में लगा सकते हैं। जैसे डेजर्ट है, मरुस्थल है, मरुस्थल का भी वही हाल है, ठीक है, कर लेंगे ना। तो यहाँ पे तीनों ऑप्शंस हो जाएँगे राइट। चलिए पंद्रहवां देखिए, नीलगिरी पहाड़ी का विस्तार बताइए। नीलगिरी पहाड़ी का विस्तार तमिलनाडु में है, केरल में भी है, कर्नाटक में भी है, सभी हो जाएगा। और इसकी नीलगिरी पहाड़ी की जो हम लोग हाईएस्ट पीक पढ़ते हैं वो दोदा बेटा पढ़ते हैं, दोदा बेटा। ऐसे बहुत ऊँची नहीं है लेकिन वहाँ पे तो सबसे ऊँची है ही, लगभग 2600 मीटर हाइट है इस पहाड़ी की। चलें सिक्सटीन देखें। सिक्सटीन में पूछा है, ये शुरुआत में ज्योग्राफी के क्वेश्चन है, पंद्रह बीस क्वेश्चन। भारत के पूर्वी और पश्चिमी सुदूर बिंदुओं के स्थानीय समय में लगभग दो घंटे का अंतर है। ये तो समझते हो ना, दो घंटे का फर्क है, ठीक है। इसका कारण क्या है? ये दो घंटे का डिफरेंस कहाँ से कहाँ तक बता रहे हैं? ये वाला जो आपके पास देशांतर है और ये वाला जो देशांतर है, यहाँ से लेके यहाँ तक जो डिफरेंस है ये दो घंटे का है, ये टाइम डिफरेंस है, ठीक है। यानी आप यहाँ पे हो बिल्कुल नॉर्थ ईस्ट के लास्ट पॉइंट पे हो और यहाँ पे गुजरात के बिल्कुल वेस्टर्न पॉइंट पे हो, तो यहाँ पे दो घंटे का डिफरेंस समझ में आएगा आपको। आगे का समय कौन सा रहेगा? आगे का समय नॉर्थ ईस्ट वाला रहेगा, ठीक है, क्योंकि अर्थ का रोटेशन आप लोग समझते हैं। अगर यहाँ पे चार बज रहा सुबह का, यहाँ पे चार बज रहा सुबह का, तो यहाँ पे कितना बजेगा? यहाँ पे दो घंटा पीछे समय रहेगा, क्लियर है। गुजरात का जो वेस्टर्न पॉइंट है यहाँ पे दो घंटा पीछे रहेगा। तो यहाँ पे कारण क्या है? यही जो अपनी लाइनें बनाई हैं हम लोगों ने, खड़ी खड़ी लाइनें जो बनाई हैं, इनको बोलते हैं देशांतर। तो यहाँ पे देशांतर करेक्ट आंसर हो जाना चाहिए, है ना। भारत का विशाल देशांतरीय विस्तार, देशांतर को क्या बोलते हैं? लॉन्गिट्यूड बोलते हैं। ये ऑप्शन यहाँ पे राइट है।
चलिए सत्रहवां देखिए। बाकी ये कैलकुलेशन तो समझते होंगे ना, एक डिग्री एक डिग्री जो लैटिट्यूड है, सॉरी लॉन्गिट्यूड है, जैसे एक डिग्री लॉन्गिट्यूड हो गया, ये दो डिग्री लॉन्गिट्यूड हो गया, तो एक डिग्री लॉन्गिट्यूड में कितना फ़र्क रहता है, चार मिनट का रहता है ना। और यहाँ पे हम लोग दो घंटे की बात कर रहे हैं तो दो घंटे का मतलब है छः दूनी बारह, एक सौ बीस मिनट है ना, एक सौ बीस मिनट। तो चार डिग्री एक मिनट के बराबर है, ए सॉरी एक डिग्री चार मिनट के बराबर है, तो एक सौ बीस मिनट कितने डिग्री के बराबर होंगे? लगभग लगभग तीस डिग्री के बराबर होंगे कि नहीं? ठीक है, मैं ये लगभग लिख रहा हूँ, ट्वेंटी नाइन समथिंग कुछ होता है वैसे। तो ये जो डिफरेंस आप देखते हो यहाँ से लेके यहाँ तक, आप ये देशांतर में विस्तार देखेंगे ना, डिफरेंस देखेंगे ना, तो ये लगभग उनतीस डिग्री ही आएगा, इसलिए वो टाइम दो घंटा आ रहा। समझ में आया? चलिए सत्रहवां देखिए, त्रिपुरा राज्य तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। मैपिंग खोलिए तुरंत, तो अच्छे से क्लियर होगा फिर। देखें, सिक्किम प्रदेश की सीमाएँ नेपाल, भूटान और चीन से मिलती हैं, ये भी सही है, दोनों सही है यहाँ पे, ठीक है। त्रिपुरा राज्य तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, ठीक है। सिक्किम प्रदेश की सीमाएँ तीनों देशों से स्पर्श करती हैं। ये तीन देश कौन कौन से हैं? एक तो नेपाल हो गया, दूसरा भूटान हो गया और तीसरा चाइना हो गया, ठीक। दोनों बातें यहाँ पे सही हैं। चलिए अठारहवां देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग में सही सुमेलित नहीं है? हाइड्रोपोनिक्स क्या होता है? हाइड्रो का मतलब क्या है? हाइड्रो समझते हो, हाइड्रो यानी पानी, और ये पोनिक्स जो लिखा है ये तो टेक्निक होती है पौधों को उगाने की, जल में पौधों को उगाना, ये तो सही मैच है। हॉर्टिकल्चर ये बागवानी होता है, है ना, ये बागवानी होता है। विटीकल्चर हम लोग अंगूर की खेती को पढ़ते हैं। और एपीकल्चर जो लिखा हुआ है, एपीकल्चर ये मधुमक्खी पालन होता है, ठीक है, मधुमक्खी। रेशम, रेशम कीट पालन को नहीं, रेशम कीट पालन को तो सेरीकल्चर बोलते हैं। सिल्क बॉर्म रियरिंग जो होती है उसे सेरीकल्चर बोला जाता है, ठीक है। तो यही गलत मैच है, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए नाइनटीन देखें, वायुमंडल में सबसे कम आयतन ओजोन द्वारा धारण किया जाता है। वायुमंडल में सबसे कम आयतन ओजोन द्वारा धारण किया जाता है, यानी आप वातावरण में सभी गैसों का कंट्रीब्यूशन पढ़ते हैं ना, डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ते हैं, सबसे ज़्यादा क्या पढ़ते हो? सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन पढ़ते हो ना, फिर ऑक्सीजन पढ़ते हो, इसके बाद आप आर्गन पढ़ते हो, है ना, इसके बाद आप आर्गन पढ़ते हो और, और चौथे नंबर पे आप कार्बन डाइऑक्साइड पढ़ते हो। इस सीक्वेंस में याद होना चाहिए, ठीक है। पहला दूसरा नहीं पूछा जाएगा आपसे, पूछा जाएगा तीसरे नंबर का और चौथे नंबर का। एक बार तो कार्बन डाइऑक्साइड की परसेंटेज अमाउंट ही पूछा था PCS ने, अगर आपको याद आ रहा होगा तो। इसके बाद जो चार गैसों का पेयर बनता है उसमें हीलियम है, फिर नियॉन है, फिर क्रिप्टॉन है और फिर मीथेन है, है ना, इस तरीके से बनता है। और भी है फिर हाइड्रोजन, जेनॉन और फिर लास्ट में यहाँ पे ओजोन लिख लीजिए। तो यही इन्होंने पूछा है कि वायुमंडल में सबसे कम जो आयतन है वो ओजोन द्वारा धारण किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे सबसे लास्ट में ही ओजोन है, तो पहली बात तो सही लिखी है, ठीक है। ओजोन केवल समताप मंडल में ही पाई जाती है, ये कह रहे हैं, तो ये बात सही लग रही है कि गलत है?
हम लोग वातावरण यानी एटमॉस्फेयर की लेयर्स पढ़ते हैं I M S T है ना? ये ऊपर से नीचे की तरफ़ है या नीचे से ऊपर की तरफ़ है। टी का मतलब ट्रोपोस्फेयर होता है यानी क्षोभ मंडल, स्ट्रेटोस्फेयर यानी समता मंडल, मीजोस्फेयर यानी मध्य मंडल, आई मतलब आयनोस्फीयर और सबसे ऊपर है एक्सोस्फीयर, ठीक है। तो आप ओजोन का जो कॉन्सेंट्रेशन देखेंगे, ठीक है, समता मंडल में तो होता ही है, बाकी आपको यहाँ पे जो ट्रोपोस्फेयर दिख रहा है, यहाँ पे भी तो ओजोन है भाई, है ना, यहाँ पे भी ओजोन है, तो ये बात गलत है, केवल नहीं लिखना चाहिए था इनको, दूसरी बात गलत हो गई, ये ऑप्शन यहाँ पे राइट है। आगे चलें, चलिए ट्वेंटी देखिए, निम्नलिखित विद्रोहों में से कौन सबसे पहले घटित हुआ? अब यहाँ पे तो ईयर समझना पड़ेगा, है ना। रामोसी विद्रोह ये 1822 से 26, चार साल से चला। गडकरी विद्रोह ये 1844 की बात है, ठीक है। और रंगपुर विद्रोह, इनकी जगह भी जानिए, ये जगह भी पूछा जाता है ना। रामोसी विद्रोह एक्टिव था महाराष्ट्र में, गडकरी ये भी महाराष्ट्र में, और रामपुर विद्रोह ये सत्रह सौ चौरासी। ये कृषक विद्रोह जो है ना यार, एक क्वेश्चन रहता ही रहता है हिस्ट्री से, है ना, और इनको याद कर पाना बहुत कठिन होता है। जो बहुत कॉमन है, जो बड़े विद्रोह हैं, उनको हम लोग लगा लेते हैं। जैसे रंगपुर विद्रोह है तो बहुत ही मुश्किल है कि याद आ जाए, ये सत्रह सौ तिरासी की बात है ना, सत्रह सौ तिरासी की बात है। और ये वेस्ट बंगाल की, वेस्ट बंगाल में एक्टिव था। नील विद्रोह ये बहुत कॉमन है, इसलिए इसको तो हम लोग लगा लेते हैं, क्योंकि 1857 के बाद हुआ था, है ना, 1857 के बाद अठारह सौ उनसठ में ये भी किसान विद्रोह था, और एक्टिव एरिया जो था वो बंगाल था, वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल। तो यहाँ पे देख लीजिए सबसे पहले घटित कौन हुआ, सबसे पहले जो सबसे पुराना ईयर होगा वो हो जाएगा सबसे पहले, तो रामोसी करेक्ट आंसर है, या फिर उससे पहले का भी दिख रहा है, उससे पहले का भी तो है सत्रह सौ तिरासी, है ना, सी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। और सब ये किसान विद्रोह हैं, ठीक है, कृषक विद्रोह है। करें फिर आगे, अब आज का तो समय इतना ही हो गया, टाइम हो रहा है, फिर कीजिए ट्वेंटी क्वेश्चन कीजिए, ठीक है, फिर मिलते हैं आगे के टेस्ट में, मतलब अगले पार्ट में मिलेंगे। और देखते रहें और रिवीजन करते रहें और CIVILS EDUCATION को सपोर्ट भी करते रहें। मैं बोलता नहीं हूँ जल्दी, फिर भी आप लोग सपोर्ट करते हैं तो थोड़ा हिम्मत आती है, है ना। चलिए फिर मिलते हैं पार्ट नंबर टू में मिलेंगे टेस्ट नंबर थ्री के। Thank you.